हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? आज हम दसवीं क्लास मैथ्स चैप्टर नंबर चौदह, जिसका नाम है सांख्यिकी, उसके बारे में पढ़ाई करेंगे। ये चैप्टर आपको ऑलरेडी नाइन्थ में आ गया है और इसमें भी अपने माध्य, फिर माध्यक और बहुलक, ये तीन चीज़ों के बारे में आप नाइन्थ में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। और ये चैप्टर वापस दसवीं में आ रहा है, बहुत मोस्ट आईएमपी ये चैप्टर है। और ये चैप्टर अगर दसवीं के बाद आप इलेवेंथ ट्वेल्थ कॉमर्स करोगे तो उसमें भी ये चैप्टर आता है, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि भाई इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं हमें, ठीक। तो इस पूरे चैप्टर में माध्य, बहुलक और माध्यक, ये तीन टॉपिक है, उसके बारे में हम पढ़ाई करेंगे, ठीक है। यानी कि प्रश्नावली 14.1 है वो माध्यक, माध्य के बारे में है, प्रश्नावली 14.2 है वो बहुलक के बारे में है, और प्रश्नावली 14.3 है वो माध्यक के बारे में है, ठीक है। चलो तो अब पहला टॉपिक जिसका नाम है माध्य, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हमें ये क्वेश्चन होता है कि भाई माध्य मतलब क्या? तो माध्य मतलब हम ये कह सकते हैं कि भाई एवरेज, ठीक है, या तो औसत, ठीक है। इसका मतलब ये है कि मान लो कि आपको भाई कोई अलग-अलग दस संख्या दी गई है, तो वो दसों के दसों संख्याओं का योग करो और उसके बट्टे में जितनी संख्या है उसकी संख्या दस है तो दस, बारह है तो बारह, पंद्रह है तो पंद्रह, बट्टे में ये डाल दो, ठीक है। फिर जो आंसर आता है वो हो जाएगा हमारा माध्य, ठीक है। अब ये माध्य है तो माध्य में भी हमें तीन जो अलग-अलग उसकी विधि है उसके बारे में पढ़ना है, ठीक है। एक तो आएगी प्रत्यक्ष विधि, दूसरी आएगी कल्पित माध्य की विधि और तीसरी आएगी पग विचलन विधि। ये तीन विधि माध्य में आ रही है, ठीक है। बोर्ड की एग्जाम में अगर आपको पर्टिकुलर अगर ऐसा कहे कि भाई पग विचलन की विधि से माध्य ढूंढिए, तो आपको पग विचलन की विधि से ही ढूंढना पड़ेगा। देखो, तीनों अगर आप विधियां करोगे तो तीनों में आंसर तो सेम ही आएगा। अगर आपको ऐसा कुछ दिया नहीं है पर्टिकुलर कि भाई ये विधि से करो, तो आप कोई भी विधि यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर आपको ऐसा कहे कि भाई कल्पित माध्य की विधि से करो, तो आपको वही विधि का यूज़ करना है, ठीक है। उसके अलावा अगर आपको, अगर आप कोई भी विधि यूज़ करोगे तो वो आपका पूरा एग्जाम्पल आंसर सही होने के बावजूद भी गलत हो सकता है, ठीक है। तो हम तीनों विधियों के बारे में वन बाय वन डिस्कशन करेंगे, ठीक है। चलो, उससे पहले हम ये समझ लें थोड़ा बहुत कि भाई यहाँ पे आपको डायरेक्ट प्रश्नावली चौदह पॉइंट वन दी गई है, ठीक है। तो चौदह पॉइंट वन में आप देख सकते हो कि भाई जो आपको ये दिख रहा है ना ज़ीरो टू फिर टू फोर फोर सिक्स, उसे आप वर्ग अंतराल कहोगे। क्या कहोगे? वर्ग अंतराल। दूसरी चीज़ ये कि भाई जो ये वर्ग दिया है ज़ीरो और दो, ठीक है, तो ज़ीरो और दो, फिर नीचे आप देखो दो और चार, फिर चार और छः, फिर छः और आठ, जो ऐसे दिए गए हैं तो वो क्या दिखाता है कि भाई इसमें जो ज़ीरो है ना, ज़ीरो ज़ीरो दो चार फिर छः, वो अध सीमा है, और जो दो चार छः इस साइड दिख रहे हैं वो ऊर्ध्व सीमा है, ठीक है। तो ये आपको चीज़ याद रखनी है। और दूसरी चीज़ ये कि भाई ये जो घरों की संख्या दी गई हो, फिर मान लो कि भाई राज्यों की संख्या दी गई हो, फिर एग्ज़ाम में प्राप्त किए हुए अंक उसकी संख्या दी गई हो, या तो गेंदबाजों की संख्या दी गई हो, तो ये सब चीज़ें जो आपको दी जाती है वो हमारी होती है आवृत्ति, यानी कि एफ आई।
ठीक है, माध्य को हम एक्स बार से दिखाएंगे और उसका फॉर्मूला यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, X bar is equal to sigma F I into X I. देखो सिग्मा, सिग्मा का मतलब होता है सभी का योग, sigma F I into X I उसके बट्टे में सिग्मा एफ आई, यानी कि सभी जो भी आवृत्ति है, जो संख्याएं दी गई है वो सभी का योग। ठीक है, तो चलो अब स्टार्ट करते हैं कि भाई ये जो पहली विधि है वो विधि हमारी है प्रत्यक्ष विधि। ठीक है, तो अभी हम जो ये विधि कर रहे हैं वो प्रत्यक्ष विधि कर रहे हैं। ठीक है, बाकी की जो दो विधि है वो ये विधि खत्म होने के बाद हम पढ़ेंगे, वो भी टेक्स्ट बुक में से। ठीक है, तो चलो देखते हैं इसमें क्या है। पहला एग्जाम्पल कि भाई विद्यार्थियों के समूह द्वारा अपने पर्यावरण संचेतना अभियान के अंतर्गत एक सर्वेक्षण किया गया, जिसमें उन्होंने एक मोहल्ले के 20 घरों में लगे हुए पौधों से संबंधित निम्नलिखित आंकड़े एकत्रित किए। जैसे कि पौधों की संख्या, जिसने भाई ज़ीरो से लेके दो पौधे लगाए ऐसे कितने घर है, एक। जिसने दो से लेके चार तक पौधे लगाए ऐसे घर है दो, चार से छः तक लगाए ऐसे एक, ऐसे करके सभी घरों की संख्या और पौधों की संख्या दी गई है। और आपको बोला गया है कि भाई माध्य पौधों की संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो अब देखो आपको क्वेश्चन पूछा गया कि भाई माध्य ज्ञात करने के लिए आपने किस विधि का प्रयोग किया और क्यों। तो भाई प्रत्यक्ष विधि, क्यों? क्योंकि भाई दिए गए जो आंकड़े हैं वो तालिका के रूप में व्यक्त करते हैं कि भाई देखो वन टू वन फाइव वो सिंपल ही है। ठीक है, वैसे तो आप कोई भी विधि यूज़ कर सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि भाई आप प्रत्यक्ष विधि का ही यूज़ करो। ठीक है, लेकिन अभी हम प्रत्यक्ष विधि का यूज़ कर रहे हैं। तो देखो आपको एक बॉक्स खींचना है, जैसे यहाँ पे दिया गया है ठीक वैसे ही, उसमें दो लाइन तो दी ही गई होगी आपको, पौधों की संख्या वो एज it is लिखनी है, फिर घरों की संख्या यानी कि आवृत्ति एफ आई, उन सभी का योग देखो नीचे किया गया है सिग्मा एफ आई, कितना आया बीस। अब जो ये तीसरा बॉक्स है वो है मध्य बिंदु यानी कि एक्स आई। मध्य बिंदु मतलब वर्ग में जो अधः सीमा और ऊर्ध्व सीमा, दोनों है, वो दोनों का योग करके उसके बट्टे में आपको कितना डालना है, दो डालना है। ऊपरी और नीचे की जो वर्ग सीमा है वो दोनों का योग करके बट्टे में दो डालना। देखो तो जीरो और दो का योग दो बट्टे में दो तो एक, दो और चार का छः बट्टे में दो तो तीन, तो ऐसे आपको मिल जाएगा मध्य बिंदु। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख रहे हो F I into X I, तो ये दोनों का गुणा करना है। एक गुणा एक तो एक आया, फिर दो गुणा तीन तो छः आया, एक गुणा पाँच तो पाँच आया, पाँच गुणा सात तो पैंतीस आया। ऐसे करते करते सबका गुणा करना है और गुणा करने के बाद ये जो F I into X I है उन सभी का योग करना है। तो योग करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा 162। और ये मिल जाने के बाद हमारे माध्य का सिंपल फॉर्मूला ही हमें यूज़ करना है। और फॉर्मूला हमारा कौन सा है कि भाई X bar is equal to sigma F I into X मा एक्स आई बट्टे में सिग्मा एफ आई, ठीक है। तो एक सौ बासठ के बट्टे में आप 20 करोगे तो आपका आंसर आपको मिल जाएगा, कितना आएगा, 8.1 पौधे, ठीक है। ये पूरा एग्जाम्पल इजी है, आपको सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। गुणा में थोड़ा ध्यान रखना है, योग का ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी ये पूरी जो विधि मैंने बताई प्रत्यक्ष विधि, ये पूरी इजी है, ठीक है। चलो ये हो गई माध्य की एक विधि। अब दूसरी विधि जो है वो कल्पित माध्य की विधि है, ठीक है। वो विधि यहाँ पे आपको दी नहीं गई है, इसीलिए आप अपनी टेक्स्ट बुक मैथ्स की जो है टेक्स्ट बुक है उसमें पेज नंबर 290 टेक्स्ट बुक आप खोलिए अपनी, तो उसमें पेज नंबर 290, ठीक है, वो निकालने के बाद आप देखोगे तो वो जो पूरी विधि दी गई है वो है कल्पित माध्य की विधि, ठीक है। तो चलो उसमें देखो आप, मैं उसमें समझाता हूँ। तो सबसे पहले आपको वर्ग अंतराल तो दिए ही गए, देखो यहाँ पे है 10, 25, 25 से 40, 40 से 55 ऐसे। फिर विद्यार्थियों की संख्या दी गई है, इसका मतलब कि भाई 10 से लेकर 25 तक मार्क्स लाने वाले दो विद्यार्थी है, फिर 25 से लेकर 40 वाले तीन, 40 से 55 वाले सात, ऐसा सभी विद्यार्थी दी गई है उसकी संख्या। और ये टोटल अगर आप योग करोगे तो सभी विद्यार्थी कितने हैं, 30।
फिर है वर्ग चिन्ह, यानी कि हमारा मध्य बिंदु एक्स आई, जैसे अभी हमने जस्ट कहा था कि भाई दोनों वर्ग अंतराल यानी कि ऊपरी और निचली, तो 10 और 25 होता है 35, 35 के बट्टे में 2 कितना आएगा 17.5। ऐसे सभी का आपको क्या करना है, योग करके बट्टे में 2 डाल देना, तो वैसे सभी का आपको मध्य बिंदु मिल जाएगा। अब यहाँ तक तो हमारी प्रत्यक्ष विधि में भी आया था, और प्रत्यक्ष विधि में आपने क्या किया था कि भाई F I into X I दोनों का गुणा कर दिया था। लेकिन यहाँ पे थोड़ा अगर वो विधि से आप ये सॉल्व करोगे क्वेश्चन तो थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। क्यों? क्योंकि पॉइंट वाले हैं, इसमें ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। इसीलिए यहाँ पे कल्पित माध्य की विधि, तो कल्पित माध्य की विधि में क्या है, तो देखो यहाँ पे है D I is equal to X I minus forty seven point five दिया, तो वहाँ पे फॉर्मूला आएगा एक्स आई माइनस ए। ए मतलब कल्पित किया हुआ हमारा माध्य है, हमने माना है वो ए, और बुक वालों ने ए कौन सा माना, 47.5। आप वर्ग चिन्ह में कोई भी जो संख्या दी गई है 17.5, 32.5, 47.5, उनमें से कोई भी यानी कि किसी को भी आप ए मान सकते हो। ठीक है, आप किसी को भी ए मान सकते हो। यहाँ पे बुक वालों ने ए माना है 47.5 और इसीलिए ए की जगह पे उसने लिया है 47.5। ठीक है, अब क्या करना है कि भाई डी आई ढूंढना है तो X I minus forty seven point five. यहाँ पे देखो बुक के हिसाब से मैं आगे बढ़ रहा हूँ, आप 62.5 भी ले सकते हो। ठीक है, तो चलो क्या करना है आपको कि एक्स आई, तो सबसे पहला 17.5 है, तो 17.5 में से 47.5 माइनस करोगे तो आंसर कितना आएगा 30, वो भी कैसा आएगा माइनस। फिर 32.5 में से 47.5 माइनस करोगे तो कितना आएगा माइनस पंद्रह। फिर जहाँ पे आप ए मान रहे हो उसमें से ही वही चीज़ माइनस करोगे तो वहाँ तो ज़ीरो ही आएगा। फिर आगे 62.5 में से 47.5, देखो एक्स आई माइनस ए ये है, इसलिए सबसे पहले एक्स आई और उसमें से ए माइनस करना है। तो फिर वैसे ही देखो 15, 30 और 45 आ गया, तो ये सब मिल गया हमारा डी आई. फिर जैसे प्रत्यक्ष विधि में हमने F I into X I किया था, ठीक वैसे ही हम यहाँ पे F I into D I ये दोनों का गुणा करेंगे। तो देखो F I into D I तो दो गुणा माइनस तीस तो माइनस साठ, तीन गुणा माइनस पंद्रह तो माइनस फोर्टी फाइव, फिर सात का ज़ीरो के साथ तो ज़ीरो, छः गुणा पंद्रह तो नब्बे, छः गुणा तीस तो एक सौ अस्सी, फिर दो सौ सत्तर। फिर क्या करना है, प्लस वाले को सभी का योग कर दीजिए, माइनस वाले का योग कर दीजिए, फिर प्लस वाले में से माइनस वाला माइनस करोगे तो आपका आंसर कितना आएगा, 435। योग मिल गया sigma F I into D I. ठीक है, चलो अब ये पूरा बॉक्स आपको बनाना है। ठीक है, मैं आशा रखता हूँ कि यहाँ पे मैं जो चीज़ कल्पित माध्य की विधि जो पढ़ा रहा हूँ उसमें समझ में आया हूँ। ठीक है, एक बार आप खुद प्रैक्टिस करोगे तो अभी आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, और फिर भी समझ में ना आए तो आप पूछ सकते हो। आगे देखो आप कि भाई अब क्या करना है। अगर प्रत्यक्ष विधि थी तो हमारा फॉर्मूला था X bar is equal to sigma F I into X I उसके बट्टे में सिग्मा एफ आई. ठीक है, ये विधि थी। तो कल्पित माध्य की विधि में कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ आप नीचे देखो तो X bar is equal to A plus sigma F I into D I और उसके बट्टे में सिग्मा एफ आई, बस यही फॉर्मूला है। लेकिन आगे आपको प्लस क्या जोड़ना है, ए, भाई A plus sigma F I into D I उसके बट्टे में सिग्मा एफ आई। फिर आप नेक्स्ट पेज पे देखोगे दो सौ इक्यानवे, तो ए हमने माना था 47.5 प्लस हमारा योग आया था 435 और उसके बट्टे में हमने कितने डाले 30। फिर 435 उसके बट्टे में 30 उसका भाग करोगे तो आपका आंसर आएगा 14.5 और दोनों का योग करने के बाद लास्ट फाइनल आंसर आपको मिलेगा 62। ओके, तो ये विधि हो गई हमारी कल्पित माध्य की विधि। ठीक है, आप कोई भी विधि से गिन सकते हो, सभी विधि में आंसर आपका एक जैसा सेम टू सेम ही वो ही आएगा।
लेकिन अगर आपको कुछ एग्जाम क्वेश्चन में दिया ही नहीं गया कि भाई कल्पित विधि से करो या तो पग विचलन की विधि से माध्य ढूंढो, ऐसा कुछ दिया ही नहीं, तो आप, आपको कोई भी विधि जो तीन हम पढ़ेंगे, दो तो बदली एक बाकी है, वो तीनों में से कोई भी विधि का आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है, अगर आपको कल्पित माध्य की विधि अच्छी लगे तो वो कर सकते हो, प्रत्यक्ष विधि अगर आपको अच्छी लगे उसमें अगर फास्ट आपका आंसर आ रहा है, वो ज़्यादा समझ में आ रहा है, तो वो भी आप कर सकते हो। ठीक है, चलो अब आगे, अब तीसरी विधि है वो है हमारी पग विचलन की विधि, और वो विधि भी दो सौ इक्यानवे जो पेज है उसमें नीचे जो बॉक्स दिया गया है उसमें ही है। ठीक है, चलो आगे, तीसरी विधि है पग विचलन की विधि। कुछ नहीं है, सिंपल ही है। देखो सबसे पहले बॉक्स में वर्ग, वर्ग अंतराल है, दूसरे में जो आवृत्ति विद्यार्थी की संख्या दी गई है वो है, तीसरे में मध्य बिंदु वो चीज़ है, चौथे में जो हमने कल्पित माध्य की विधि में बॉक्स बनाया था वही चीज़ आ रही है। देख लो आप, एक्स आई माइनस ए, ए मान लिया forty seven point five, फिर माइनस करने पर वही चीज़ आई। अब जो एक्स, अब जो एक बॉक्स ऐड हो रहा है वो है U I is equal to X I minus A, उसके बट्टे में H. X I minus A वो तो हमें पता चल गया कि ये, यह, लेकिन यहाँ पे बट्टे में जो एच आ रहा है वो क्या है, एक्स आई माइनस ए वो तो हमने समझ लिया कि भाई, अ, वो चीज़ क्या है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे एच आ रहा है तो एच का मतलब क्या कि भाई एच मतलब आपकी जो वर्ग लंबाई है वो वर्ग लंबाई यानी कि देखो 10 से लेके 25 कितना डिफरेंस हुआ दोनों के बीच में, 15 का हुआ कि नहीं, 25 से 40, 40 से 55, देखो सभी में 15 का डिफरेंस होगा। एच यानी कि वर्ग लंबाई, और वो वर्ग लंबाई वर्ग अंतराल जो आपको दी गई है उसमें आप वहाँ से मिलेगा आपको। 10 से लेके 20 तो 10 का वर्ग अंतराल, वर्ग लंबाई 10 से लेकर 25 तो कितना 15 का। तो आपको कुछ नहीं कहा, दे-, देखो ये माइनस तीस आया कि नहीं, उसके बट्टे में 15, सभी में बट्टे में 15 डाल दो तो माइनस तीस बट्टे में 15 तो माइनस दो, माइनस पंद्रह बट्टे में पंद्रह तो माइनस एक, फिर जीरो वन टू थ्री आ गया आंसर। फिर जैसे प्रत्यक्ष विधि में F I into X I, कल्पित माध्यम विधि F I into D I, ठीक वैसे ही यहाँ पे F I into U I, वो दोनों का गुणा कर लो तो देखो दो माइनस दो माइनस चार, तीन माइनस एक तो माइनस तीन, फिर ज़ीरो सिक्स ट्वेल्व अठारह, फिर प्लस वाले का योग कर दो माइनस वाला, और फिर उसमें से माइनस यानी कि हटाओगे तो कितना आएगा उनतीस। देखो कल्पित माध्य विधि और ये जो पग विचलन की विधि है दोनों में डिफरेंस सिर्फ कहाँ पे आ रहा है, एच का, यानी कि वर्ग लंबाई का, ठीक है, बाकी दोनों में सेम है। और इसका फॉर्मूला आप पेज घुमाओगे तो आपको दिखेगा कि भाई लास्ट में x bar is equal to A plus H bracket में sigma F I into U I, उसके बट्टे में सिग्मा एफ आई। यहाँ पे डिफरेंस सिर्फ आ रहा है एच का। कल्पित माध्य में था A plus sigma F I into D I बट्टे में सिग्मा एफ आई, और यहाँ पे ऐड हो रहा है सिर्फ एच, ठीक है। तो अ, फिर ए की जगह पे 47.5, फिर हमारा एच मिला 5, फिर sigma F I into U I मिला 29, उसके बट्टे में 30, दोनों का बट्टा भाग करोगे तो आपको यहाँ पे भी आंसर आप देख रहे हो मिल रहा है कितना है 62। ओके, मैंने कहा ही था कि आंसर आपको सेम ही मिलेगा। तो यहाँ पे पग विचलन की विधि भी समाप्त हो गई, ठीक है। तीन विधि के बारे में हम पढ़े हैं, ठीक है। ये तीन विधि में से आपको जो भी विधि अच्छी लगे आप कर सकते हो, लेकिन अगर बोर्ड की एग्ज़ाम में अगर आपको कल्पित माध्य की विधि से पूछे तो वही विधि से आपको माध्य ढूंढना पड़ेगा, और इसीलिए ही मैंने आपको ये तीन विधि के बारे में बताया, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी ये एग्जाम्पल हमने किया बुक टेक्स्ट बुक का, ठीक है, वो एक बार आप तीनों विधि से गिन लेना, ओके, तो आपको भी समझ में आ जाए, ठीक है। चलो अब आप आओ प्रश्नावली 14.1 में वापस। उसमें पहला एग्जाम्पल हमने कर लिया है, दूसरा एग्जाम्पल करते हैं। क्या गया है कि भाई किसी फैक्ट्री के 50 श्रमिकों की दैनिक मजदूरी के निम्नलिखित बंटन पर विचार कीजिए।
सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन समझ में आ जाना चाहिए कि भाई यहाँ पे दैनिक मजदूरी और श्रमिकों की संख्या, जिसकी मजदूरी 100 से लेके 120 तक है, ऐसे मजदूर है, श्रमिक है 12, जिसकी 120 से लेके 140 है, ऐसे है 14, जिसकी 140 से लेके 160 है, ऐसे है 8। ऐसा सभी दिए हैं। तो हमें बॉक्स बनाना है, वर्ग अंतराल, एफ आई, फिर वो सभी का योग करना है। योग करोगे तो आपको वो पचासी मिलेगा। फिर आ रहा है एक्स आई, एक्स आई भी आपको पता है कि भाई मध्य बिंदु 100 प्लस 120 तो 220 का आधा 110, फिर 130, फिर आप दो करोगे तो आपको ही पता चल गया भाई 140 और 160 के बीच कितना आता है 150, 160 और 180 के बीच कितना आता है 170। ठीक है, फिर यहाँ पे कौन सी विधि यूज की उसने, प्रत्यक्ष विधि। आप कल्पित माध्य की विधि से भी कर सकते हो तो आपका आंसर तो वही आएगा। तो यहाँ पे प्रत्यक्ष विधि से तो F I into X I, ये सभी का गुणा किया, तो गुणा करने के बाद सभी का योग किया तो उसका आंसर आया सात हजार दो सौ साठ। ठीक है, और फिर फॉर्मूला डाल दिया कि भाई X bar is equal to sigma F I into X I बट्टे में सिग्मा एफ आई, तो सात हज़ार दो सौ साठ उसके बट्टे में पचास, तो उसका कितना आंसर आ रहा है one forty five point two. ठीक है, तो ऐसे और भी एग्जाम्पल उदाहरण भी टेक्स्ट बुक में आपको दिए गए हैं। ठीक है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जो तीनों विधियां हैं वो तीनों विधियों के फॉर्मूले याद रख लेने हैं और नोट डाउन करने हैं। फिर आपको जो उदाहरण दिए हैं वो उदाहरण के एग्जाम्पल सॉल्व करना है। आप खुद एक बार सॉल्व करो तो ज़्यादा समझ में आएगा कि मुझे कितना आ रहा है कितना नहीं आ रहा है। वो हो जाने के बाद आपको प्रश्नावली चौदह पॉइंट वन उसमें हमने दो एग्जाम्पल करवाए हैं, तो वो दोनों एग्जाम्पल भी अगर आपको समझ में आ गए हैं, ठीक है, तो आप अपने आप से खुद लिख सकते हो। लेकिन आपको याद क्या रखना है कि भाई बॉक्स में मुझे वर्ग अंतराल, फिर एफ आई, फिर एक्स आई, ठीक है, वो सब चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी।
ठीक है? और आप जब भी बॉक्स बनाओ तो पेंसिल का यूज़ करो, स्केल का यूज़ करो, ओके? और एकदम अच्छे से जो एग्जाम्पल आप गिन रहे हो वो गिनो, ठीक है? तो ही आपका आंसर आएगा। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही फ़ायदा आपको होगा, ठीक है? तो आज हम यहाँ तक यानी कि चौदह पॉइंट वन में दो क्वेश्चन हमने पढ़ा है, तो वहाँ तक आपको अपनी बुक में नोट डाउन करना है, ठीक है? आगे हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, लेकिन तब तक ये आप तीनों जो विधियाँ है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए और उसके फॉर्मूले भी आपको याद होने चाहिए। ओके, थैंक यू, जय श्री कृष्ण।